दोस्तों, आज हम एक ऐसे इंसान की बात कर रहे हैं जिसने अपने प्यार के खातिर एक पहाड़ तोड़ के रास्ता बना दिया। आपने बहुत सी लव स्टोरी सुनी होंगी, देखी भी होंगी, लेकिन प्यार के खातिर एक बड़ा पहाड़ तोड़ के उसमें से रास्ता निकाल के अपने प्यार को समर्पण कर देना, ये आपने अपने आप में एक अलग प्रेम कथा है जिसे कोई नहीं भुला सकता। दोस्तों, वीडियो पूरी एंड तक देखना और अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो दोस्तों, चलिए स्टोरी शुरू करते हैं। दोस्तों, करते हैं बात उस शख्स की जिसने प्यार की खातिर पहाड़ तोड़ के उसमें से रास्ता खोज निकाला। दशरथ मांझी एक ऐसा नाम जिसने प्यार की मिसाल खड़ी कर दी, जिनके जज्बे और जुनून को हम सब सलाम करते हैं, जो प्रेम की खातिर जिद में बदली और तब तक चैन से नहीं बैठा जब तक उन्होंने पहाड़ का सीना चीर नहीं दिया। दशरथ मांझी बिहार के एक छोटे से गांव में रहने वाले निवासी थे। बिहार में उन्हें माउंट मैन के नाम से जाना जाता है। बिहार में गया के करीब गहलौर गांव में दशरथ मांझी के माउंटेन मैन बनने का सफर उनकी पत्नी का जिक्र किए बिना अधूरा है। लंबा फासला और लंबा रास्ता होने की वजह और उसमें भी एक पहाड़ का होना जिसे पार करने में काफ़ी समय लग जाता था। इसी लंबे रास्ते और बड़ा पहाड़ की वजह से साल 1959 में उनकी बीवी फाल्गुनी देवी को वक्त पर इलाज ना मिल सकने की वजह से उनकी मौत हो गई। यहीं से शुरू हुआ दशरथ मांझी का इंतकाम। पत्नी के चले जाने के बाद से मांझी टूट चुके थे। वो एकदम अपने आप को अकेला महसूस करने लगे, लेकिन उन्होंने संकल्प लिया कि जिस पहाड़ की वजह से उनकी पत्नी उन्हें छोड़ के चली गई, वो उस पहाड़ का नामो निशान मिटा देंगे। दशरथ मांझी ने अपनी सारी ताकत बटोरी और पहाड़ के सीने पर वार करने का फैसला किया। लेकिन यह आसान शुरुआत नहीं थी। उन्हें पागल तक कहा जाने लगा था। दशरथ मांझी ने बताया था, गांव वालों ने शुरू में कहा कि मैं पागल हो गया हूँ, लेकिन उनके तानों ने मेरा हौसला और बढ़ा दिया। साल 1960 से 1982 के बीच दशरथ मांझी के दिलो दिमाग में बस एक ही जुनून था कि जिस पहाड़ की वजह से उनकी पत्नी उनसे अलग हुई, वो उस पहाड़ का सीना चीर देंगे और अपनी पत्नी की मौत का बदला लेंगे। 22 साल से दिन रात सुबह शाम जारी रहे जुनून ने अपना नतीजा दिखाया और पहाड़ ने मांझी से हार मानकर 360 फुट लंबा, 25 फीट गहरा और 30 फीट चौड़ा रास्ता दे दिया। दशरथ मांझी 22 साल से मेहनत और लगन से पहाड़ का सीना चीर के रास्ता बनाकर जो फासला 80 किलोमीटर का था उसे घटाकर 13 किलोमीटर कर दिया। बिहार के मुख्यमंत्री ने उन्हें गरीबों का शाहजहां करार दिया।
साल 2007 में जब 73 वर्ष की उम्र में वो जब दुनिया छोड़ गए तो पीछे रह गई पहाड़ पर लिखी उनकी वो कहानी जो आने वाली कई पीढ़ियों को सबक सिखाती रहेगी। तो दोस्तों प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।